मैं अतिती नहीं हूँ, मैं प्रभु का मित्र हूँ, संकट के समय मित्र का धर्म है दोस्तो, रामायन साल 1987 में प्रसारित हुआ था और इस धारवाईक ने कई सारे रिकोर्ड भी तोड़ दिये थे दर्शक इसे बहुत पसंद करते थे दोस्तो, गर आप भी रामायन देखना पसंद करते हैं, तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें आज हम रामायन के पाच फैमस सितारों के बारे में बताएंगे, जो आज काफी बदल गए हैं बतादे कि टीवी एक्टर समीर ने धारवाईक रामायन में शत्रुधन की भूमिका निभाई थी बतादे कि इस धारवाईक के अलावा इन्होंने हमारे देवियाने टीवी शो में भी काम किया था दोस्तों आपको बतादे कि इनके पिता मशूर कलाकार मुलराज रजदा थे नमबर दो सुलक्षना खत्री टीवी अभिनेत्री सुलक्षना खत्री ने धारवाईक रामायन में मांडवी की भूमिका निभाई थी आपकी जनकारी के लिए बतादे कि उसके बाद इनोंने स्रिक रुषना तथा अलिफलेला जैसे टीवी शो में भी काम किया था सुलक्षना खत्री आज काफी खुबसुरत दिखती है नमबर तीन पदमा खन्ना अदाकारा पदमा खन्ना साल 1961 से छोटे परदे पर काम कर रही है उनका जन्म पटना बिहार में हुआ था आपको बता दे कि धारावाईक रामाइण में उन्होंने कई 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 की मुख्य भूमिका निभाई थी पदमा खन्ना आज काफी बदल गई है चोटे परदे पर काम करने वाले लोकप्रिय कलाकार सुनिल लेहरी ने धारावाईक रामाईण में भगवान राम के भाई लक्ष्मन का किरदार अदा किया था आपको बता दे कि इस धारावाईक के अत्रीक भी इन्होंने कई लोक प्रियशों में बड़े किरदार निभाए है सुनिल लेहरी आज काफी बदल चुके है नमबर पांच अरून गोविल आपको बता दे कि टिवी के फैमस एक्टर अरून गोविल धारावाईक रामाईण में मुख्य किरदारों में से एक थे जिन्होंने इस धारावाईक में भगवान राम की भूमी का अदा की थी अरून गोविल आज काफी बदल गए है वैसे दोस्तो इन में से कौन सा किरदार आपका सबसे फैवरेट है आप हमें कमेट करके जरूर बताएं धन्यवाद